हेलो साथियों, नमस्कार। यदि आप वेट प्रैक्टिशनर हैं तो ऐसा केस आपने ज़रूर देखा होगा जिसमें कि जो थन रहते हैं उसमें सूजन रहती है। तो बेसिकली आज हम बात करेंगे जो थनों में सूजन रहती है वो किन किन कारणों से रहती है और इसमें हमें क्या इलाज करना चाहिए। तो थनों में जो सूजन है, जैसे कि आपको सामने दिख रहा है, उसको देखने के बाद जो सबसे पहला सस्पेक्ट जाता है वो mastitis के लिए जाता है। लेकिन यदि आप mastitis सस्पेक्ट कर रहे हैं तो पहले ठहर जाइए, क्योंकि हमें पहले क्लिनिकल एग्जामिनेशन करना होता है, ओनर से हिस्ट्री लेनी होती है और हमें खुद चेक करना होता है क्या जो सूजन है उसमें से कोई दूध निकल रहा है। यदि दूध निकल रहा है तो उसकी कंसिस्टेंस कैसी है। अगर दूध के साथ फटने का हिस्ट्री है, मतलब कि दूध में फ्लेक्स बनते हुए नज़र आ रहे हैं, तब हमें mastitis सस्पेक्ट करना चाहिए अननेसेसरीली, क्योंकि इसमें एंटीबायोटिक्स का यूज़ नहीं करना होता है। जो udder oedema रहता है, यदि एनिमल मिल्किंग है, मिल्च एनिमल है, दूध दे रहा है, तो इसमें हमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें सडन और ड्रास्टिकली जो है milk production डिक्लाइन होता है। ऐसी कंडीशंस में आपको सिंपली एक NSAID का सिलेक्शन करना होता है। आप चाहें तो मेलोक्सिकैम या फिर फ्लूनिक्सिन मैग्लूमाइन जो आता है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में जो विटामिन सी रहता है, एस्कॉर्बिक एसिड, आप उसका इस्तेमाल ज़रूर करें। इसी के साथ में आप चाहें तो इसमें विटामिन एच का जो इंजेक्शन आता है, जो कि रोव एच के नाम से आता है, और भी तमाम तरीके के ब्रांड्स अवेलेबल हैं, आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें जो टॉपिकल मैं यूज़ करता हूँ, पायरोक्सिकैम का ऑइंटमेंट जो आता है, मैं उसका इस्तेमाल करता हूँ और केस विद इन 3 डेज़ रिकवर हो जाता है। कितनी से कठिन से कठिन सूजन हो, अगर उसको आपको मिटाना है तो ये ट्रीटमेंट अगर आप फॉलो करेंगे तो 3 दिन में ये केस आपका रिकवर हो जाएगा। इस केस में जब हमने एनिमल की मिल्किंग की तो उसमें जो milk क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों ही बढ़िया थी, उसमें क्वालिटी में कोई भी डिटीरियरेशन नहीं था, इसलिए हमने उसको सिंपल udder oedema के लिए ट्रीट किया और जो ट्रीटमेंट आपको बताया है वो फॉलो किया। इसके साथ में हम रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। फार्मर का जैसे ही हमारे पास कॉल आता है तो 3 दिन बाद में इसका वीडियो आपके सामने जो है अपलोड करूँगा। धन्यवाद मेरे साथ बने रहने के लिए।